दिन भी किसानों का अंदोलन लगातार जारी है किसानों का कहना है जब तक सरकार किर्शी कानूनों को वापस नहीं लेगी जब तक किसानों का अंदोलन जारी रहेगा किसानो दारा पहले ही साफ कर दिया गया था अगर सरकार 26 जनवरी से पहले किसानों की मांगो को नहीं मानती है वहीं हमारे संबाद दाता ने भारती चिसान यूनियन के राश्टी प्रिवक्ताराकेस्टिकाद से खास बात्चित की दो महीने किसानों के आंदोलन को हो चुके हैं किसानों की तरफ से पहले ही साफ कर दिया गयाता है अगर सरकार 26 जनवरी से पहले किसानों की मांगों को नहीं मानती है तो किसान एक ट्रेक्टर परेड करेंगे हमारे साथ बादे किसान यूनिन के नेता राकेश टिकाद मोजू क्या रणनीती बनाएगे किस तरीके से जांगे सड़कू सड़क जांगे से निकल का दिल्ली में और जो रूट बना है जो तेह करा है उसको फाइनल करके और बताते हैं कुछ किसानों की तरफ से यह भी कहना है कि जो पैट्रोल पंप है उन पर किसानों को तेल नहीं दिया देखो जो पैट्रोल पंप तेल नहीं देगा उसका किसान बहिसकार करेंगे आने वाले टाइम पर भी और जो पुलिस परसासन नहीं तेल देगा तो उसका भी वहाँ पर इलाज करेंगे उने जिलू में 26 जनवरी को लेकर किसानों की तैयारी क्या है किस तरीके से किसान दि कोई ट्रेणिंग अलाग तरह कोई नहीं शब ट्रेक्टर शांती पूंतरी किसे चलेंगे कोई ट्रेणिंग नहीं है औरना यहां पर वो करने दिया जाएगा अगर किसो कुछ तरह का कोई माहुल खराब करना है बड़ाय महरबानी करके इस प्रेड में दिल्ली वाले मुमे तो यह थे हमारे साथ राकिष्टिक्या दिनका साफतोर पर कहना है कि 26 जन्वरी वाले दिन किसान अपने ट्रेक्टर ट्रोली लेकर दिल्ली के अंदर जाएंगे और परेड करेंगे कैमरामेन कासिप के साथ सोनुखान गाजबाद